VK MISHRA PRESENT। हमारे चैनल पर बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं।
जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का हमारे YouTube चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। यूं ही ज्ञानवर्धक जानकारियां प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। आज मैं आपको तुलसी विवाह की कथा सुनाने जा रहा हूं। इस बार तुलसी विवाह 25 नवंबर 2020 दिन बुधवार को किया जाएगा। तुलसी विवाह कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की देव उठनी, जिसे कि देवोत्थान एकादशी और प्रबोधिनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस दिन तुलसी विवाह किया जाता है। तुलसी विवाह भगवान विष्णु के शालिग्राम के रूप में होने के साथ ही उसके बाद विवाह का कार्यक्रम भी आरंभ हो जाता है। कोई भी शुभ कार्य आरंभ होता है। भगवान विष्णु जब शयन के लिए चले जाते हैं योग निद्रा में चार माह के लिए, उसके बाद जब जागृत होते हैं चार माह पे देव उठनी एकादशी के दिन, उसके बाद उनका तुलसी से विवाह कराया जाता है शालिग्राम के रूप में। उसके बाद सभी शुभ कार्य आरंभ हो जाते हैं। तुलसी विवाह राहु काल समय के वक्त ना करे तो राहु काल का समय होगा सुबह ग्यारह बजकर छत्तीस मिनट से दोपहर बारह बजकर संतावन मिनट तक। यह राहु काल का समय होगा। एकादशी तिथि प्रारंभ समय 25 नवंबर 2020 दिन बुधवार सुबह चार बजकर बयालीस मिनट और एकादशी तिथि की समाप्ति होगी 26 नवंबर 2020 सुबह पाँच बजकर बारह मिनट और पारण का समय होगा 26 नवंबर 2020 को सुबह छह बजकर पैंतालीस मिनट से सुबह नौ बजकर पैंतालीस मिनट तक। देव उठनी एकादशी का व्रत अगर सच्ची श्रद्धा से किया जाए तो मनुष्य के सारे पाप और कष्ट दूर हो जाते हैं, सारे पाप नष्ट हो जाते हैं और उन्हें अनंत पुण्य फलों की प्राप्ति होती है। मनुष्य का जब पाप नष्ट होता है तभी पुण्य का उदय होता है। पुण्य उदय होने के बाद ही मनुष्य को सभी प्रकार के सुख और समृद्धि की प्राप्ति होती है। तो इस दिन भगवान विष्णु माता लक्ष्मी का पूजन करे और तुलसी माता से भगवान विष्णु का शालिग्राम के रूप में विवाह कराए, इसे अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होगी। तो आइए सुनते हैं तुलसी विवाह की कथा। बहुत समय पहले की बात है।
सावर्णी मुनि की पुत्री तुलसी अपूर्व सुंदरी थी। उनकी इच्छा थी कि उनका विवाह भगवान नारायण के साथ हो। इसके लिए उन्होंने नारायण पर्वत की घाटी में स्थित बद्रीवन में घोर तपस्या की। दीर्घकाल तक तपस्या की उपरांत ब्रह्मा जी ने प्रसन्न होकर दर्शन दिए और वर मांगने को कहा। तो तुलसी ने कहा कि हे सृष्टिकर्ता ब्रह्मदेव, आप अंतर्यामी हैं, सबके मन की बात को जानते हैं, फिर भी मैं अपनी इच्छा बताती हूँ। मैं चाहती हूँ कि भगवान श्री नारायण मुझे पति रूप में मिले। ब्रह्मा जी ने कहा, तुम्हारा अभिष्ट तुम्हें अवश्य मिलेगा। अपने पूर्व जन्म में किसी अपराध के कारण तुम्हें श्राप मिला था। इसी प्रकार भगवान श्री नारायण के एक पार्षद को भी दानव कुल में जन्म लेने का श्राप मिला था। दानव कुल में जन्म लेने के बाद भी उसने नारायण का अंश विद्यमान रहेगा। इसलिए इस जन्म में पूर्व जन्म के पाप के शमन के लिए संपूर्ण नारायण तो नहीं, नारायण के अंश से युक्त दानव कुल जन्मे उस श्रापग्रस्त पार्षद से तुम्हारा विवाह होगा। श्राप मुक्त होने पर भगवान श्री नारायण सदा सर्वदा के लिए तुम्हारे पति हो जाएंगे। तुलसी ने ब्रह्मा के इस वर को स्वीकार किया, क्योंकि मानव कुल में जन्म के कारण उसे मायावी भोग तो भोगना ही था। तुलसी बद्रीवन में रहने लगी। नारायण का वह पार्षद दानव कुल में शंखचूड़ के नाम से पैदा हुआ था। कुछ दिनों के बाद वह भ्रमण करता हुआ बद्रीवन में आया। यहाँ तुलसी को देखते ही वह उस पर मंत्रमुग्ध हो गया। तुलसी के सामने उसने अपने साथ विवाह का प्रस्ताव रखा। इतने में ही वहां ब्रह्मा जी आ गए और तुलसी से कहा, तुलसी, शंखचूड़ को देखो, कैसा देवोपम इसका स्वरूप है। दानव कुल में जन्म लेने के बाद भी लगता है जैसे इसके शरीर में नारायण का वास हो। तुम प्रस्ताव को सहर्ष स्वीकार कर लो। तुलसी को भी लगा कि उसकी तपस्या पूर्ण हुई, उसे इच्छित फल मिला है। शंखचूड़ के साथ उसका गंधर्व विवाह हो गया और वह शंखचूड़ के साथ उसके महल में पत्नी बनकर आ गई। शंखचूड़ ने अपनी परम सुंदरी सती साध्वी पत्नी तुलसी के साथ बहुत दिनों तक राज्य किया। उसने अपने राज्य का इतना विस्तार किया, सारे देवलोक उसके अधिकार में आ गए। स्वर्ग का सुख भोगने वाले देवताओं की दशा भिखारियों जैसी हो गई। शंखचूड़ किसी को कष्ट नहीं देता था, पर अधिकार और राज्य छीन जाने से सारे देवता मिलकर ब्रह्मा, विष्णु और भगवान शिव की सभा में गए तथा अपनी विपत्ति की कथा सुनाई। ब्रह्मा जी ने कहा, तुलसी परम साध्वी है, उसका विवाह शंखचूड़ से मैंने ही कराया था। शंखचूड़ को तब तक नहीं हराया जा सकता जब तक तुलसी को न छला जाए।
भगवान विष्णु ने कहा, शंखचूड़ पूर्व जन्म में मेरा पार्षद था। श्राप के कारण उसे दैत्य कुल में जन्म लेना पड़ा। इस जन्म में भी मेरा अंश उससे व्याप्त है। साथ ही तुलसी के पतिव्रत धर्म से वह अजय और अमर है। फिर देवताओं की सहमति से भगवान शिव ने शंखचूड़ के पास संदेश भेजा कि या तो वह देवताओं का राज्य लौटा दे या फिर उनसे युद्ध करे। शंखचूड़ शंकर भगवान के पास पहुंचा। उसने कहा, देवादिदेव महादेव, आपके लिए देवताओं का पक्ष लेना उचित है। राज्य बढ़ाना हर राजा का कर्तव्य होता है। मैं किसी को दुखी नहीं कर रहा हूँ। देवताओं से कहिए कि वे मेरी प्रजा होकर रहे। मैंने आपका भी कोई अपराध नहीं किया है। हमारा आपका युद्ध शोभा नहीं देता। अगर आप हार गए तो बड़ी लज्जा की बात होगी। मैं हार गया तो आपकी कीर्ति बहुत अधिक बढ़ेगी। तो भगवान शंकर हंसे। वे तो सब रहस्य समझते थे। तुलसी और शंखचूड़ के पूर्व जन्म में श्राप की अवधि लगभग पूरी हो चुकी थी। भगवान बोले, इसमें कृति और लज्जा की बात नहीं। तुम देवों का राज्य लौटाकर उन्हें उनके पद प्रतिष्ठा पर होने दो। युद्ध से बचने का यही एक उपाय है। शंखचूड़ ने कहा, मैं युद्ध के बल से देवलोक जीता। कोई उसे युद्ध के द्वारा ही वापस ले सकता है। यह मेरा अंतिम उत्तर है। मैं जा रहा हूँ। ऐसा कहकर शंखचूड़ चला गया। उसने अपनी पत्नी तुलसी को सारी बात बताई और कहा, कर्म भोग सब काल सूत्र में बंधा है। जीवन में हर्ष, शोक, भय, दुख, मंगल और अमंगल काल के अधीन है। हम तो केवल निमित्त हैं। संभव है भगवान शिव देवों का पक्ष लेकर मुझसे युद्ध करे। तुम चिंता मत करना, तुम्हारा सती तेज मेरा रक्षा करेगा। दूसरे दिन भगवान शंकर के नेतृत्व में देवताओं ने युद्ध छेड़ दिया। शंखचूड़ ने भीषण बाणों से वर्षा की और उसका वेग रोका। उसके प्रहार से देवता डगमगाने लगे। उनके दानवी शक्ति का प्रयोग कर मायावी युद्ध आरंभ कर दिया था। युद्ध स्थल पर वह किसी को दिखाई नहीं देता था, पर उसके अस्त्र और शस्त्र प्रहार कर देवों को घायल कर रहे थे। देवगण अपने अस्त्र चलाते तो किस पर चलाए, क्योंकि कोई शत्रु सामने था ही नहीं। कई दिनों तक इस तरह भयंकर युद्ध चलता ही रहा। शंखचूड़ पराजित नहीं हुआ। तब भगवान शिव ने विष्णु से कहा, विष्णु जी कुछ उपाय करो, अन्यथा मेरा तो सारा यश मिट्टी में मिल जाएगा। तो भगवान विष्णु ने सोचा, बल से तो शंखचूड़ को हराया नहीं जा सकता, इसलिए छल का सहारा लेना ही उचित होगा। उन्होंने तुरंत अपना स्वरूप शंखचूड़ जैसा बनाया और अस्त्र शस्त्र से सज्जित हो तुलसी के पास आए। बोले, प्रिय, मैं युद्ध जीत गया। सारे देवता भगवान शंकर समेत हार गए। इस खुशी में आओ, मैं तुम्हें अंग से लगा लूँ। पति को प्रत्यक्ष खड़ा देख तथा विजय का समाचार सुन वह दौड़कर मायावी शंखचूड़ के गले से लिपट गई। इस प्रकार पति पत्नी दोनों ने आलिंगन हो खूब खुशी मनाई, पर पुरुष के साथ इस प्रकार के व्यवहार के उसकी सती तेज नष्ट हो गई। उसका सतीत्व तेज जो शंखचूड़ की कवच के रूप में रक्षा कर रहा था, वह कवच नष्ट हो गया। शंखचूड़ शक्तिहीन हो गया। यह जानते ही भगवान शंकर ने अपने त्रिशूल से प्रहार किया। त्रिशूल के लगते ही शंखचूड़ जलकर भस्म हो गया। शंखचूड़ के मरने के बाद जानकर विष्णु अपने असली रूप में आ गए। सामने अपनी पति शंखचूड़ के स्थान पर भगवान विष्णु को खड़ा देख तुलसी बहुत विस्मित हुई। उसको पता लग गया कि स्वयं नारायण ने उसके साथ छल किया है। क्रोध में आकर उसने श्राप दे दिया, एक सती स्त्री का सतीत्व भंग करने के अपराध में मैं तुम हृदयहीन पत्थर ही जाओ। विष्णु ने तुलसी के श्राप को शिरोधार्य कर कहा, हे देवी, तुम्हारे तथा शंखचूड़ के कल्याण के लिए मुझे ऐसा करना पड़ा। तुम दोनों को श्राप मुक्त करना था। तुम भी अब शरीर त्याग कर तुलसी विरवा के रूप में जन्म लोगी और मेरी पूजा तुलसी दल से होगी। मैं शालिग्राम पत्थर बनूँगा। मेरे शीश पर तुम आदर से विराजमान होगी। तुम्हारे पति की हड्डियों के चूर्ण से शंख की उत्पत्ति होगी। उस शंख ध्वनि से देवताओं तथा मेरी पूजा आराधना होगी। जहाँ शंख ध्वनि होगी, वहाँ मंगल में मैं विराजमान रहूँगा। तुमने पूर्व जन्म में बद्री वन में मुझे पाने के लिए बड़ी तपस्या की थी। अब अगले जन्म में मैं नारायण प्रशस्तर के रूप में बद्रीनाथ में स्थापित हो जाऊँगा और मेरी पूजा अर्चना फल फूल से न होकर तुम्हारे तुलसी दल से ही होगी। मेरे शीश पर विराजमान होकर तुम मुझ पे ही ऊँचा पद प्राप्त करोगी। बोलिए प्रेम से भगवान विष्णु की जय, तुलसी माता की जय। तो यह जानकारी आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएँ। हमारे इस चैनल पे अगर आप नए हो तो हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी दबाएँ। वीडियो को लाइक और अपने मित्रों के साथ शेयर करें। सुखी रहें और स्वस्थ रहें। जय श्री राधे कृष्ण। धन्यवाद।